हेलो एवरीवन, हम Indian polity में या भारतीय राज्य व्यवस्था में अभी salient features of Indian constitution देख रहे हैं। उसमें तीन फीचर्स हो चुके हैं, चौथा फीचर्स हम आज देखेंगे। चौथा फीचर जो है वो है federal system with unitary bias. मतलब हमारा, हमारे जो इंडिया है उसका जो संविधान है वो अगर उसका अनुच्छेद पहला देखें तो उसमें कहा गया है कि भारत एक राज्यों का संघ होगा। हम सहकारी संघवाद का बा, की बात कहते हैं और ये संघ जो है वो किसी एग्रीमेंट के थ्रू नहीं बना है। जैसे कि आप अमेरिका देखते हैं कि वहाँ पे बहुत सारे प्रोविंस है, अलग-अलग प्रोविंस एक एग्रीमेंट के थ्रू बंधे हुए हैं। लेकिन हमारे भारत का जो केस है, हमारे इंडिया का जो केस है वो डिफरेंट है। हम किसी एग्रीमेंट के थ्रू नहीं बंधे हुए हैं। और एक पहला जो अनुच्छेद है वो कहता है यूनियन ऑफ स्टेट, भारत राज्यों का एक, हम भारत को एक, हम भारत को एक बनाने की बात कह रहे हैं। वैसे ही हमारा जो संविधान है वो एक संघीय व्यवस्था सरकार की उसको जो है वो इन्फोर्स करता है। इसमें सारे जो संघ के जो भी फीचर्स होते हैं, जो भी फीचर्स होते हैं वो है। जैसे कि दो गवर्नमेंट होती है, दो गवर्नमेंट होती है इन द सेंस हमारे सेंटर में एक गवर्नमेंट होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट, एंड स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट, केंद्र में केंद्र सरकार और राज्य में राज्य सरकार। वैसे ही division of power, division of power हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा संविधान, उसके भाग चार डीपीएसपी के जो कि राज्य की नीति निर्देशक तत्व है, उसमें अनुच्छेद पचास में दिया गया है कि separation of power between executive and judiciary. But ये हम दो, वो दो पावर की बात नहीं करें, हम जो पावर है बिटवीन एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव की भी बात करते हैं, क्योंकि जो भी हमारे जो भारत की जो राज्य व्यवस्था है उसमें देखा जाए तो जो भी कानून बनाने का जो काम होगा वो होता है हमारे विधायिका का, लेकिन उन कानूनों को अप्लाई करने का काम होता है हमारे एग्जीक्यूटिव्स का या हमारे कार्यपालिका का। तो डीपीएसपी या राज्य की नीति निर्देशक तत्व जो है उसमें शक्ति का पृथक्करण का सिद्धांत दिया हुआ है, लेकिन अगर आप कार्यपालिका और विधायिका के देखें तो उसके बीच में डिवीज़न है। डिवीज़न है मतलब कार्यों का बंटवारा या शक्तियों का बंटवारा है, ना कि पृथक्करण है। पृथक्करण होता है कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच, लेकिन जो शक्तियों का जो बंटवारा है वो होता है कार्यपालिका और विधायिका के बीच। मैं इसको फिर से समझा देती हूँ for the student who follows English medium. We have the concept of division of power between executive and judiciary, which is described in the directive principle of state policy of part 4 of Indian Constitution, uh, and you can refer the article 50 for that. And similarly, we have division of power described in the article 246 of the Indian Constitution between legislative and the executive. एक और फीचर आता है वो है written constitution. Obviously we have single constitution for all of the states as well as centre. तो इसीलिए हमारे जो भारत है उसका एक ही कॉन्स्टिट्यूशन है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, और इसी जो कॉन्स्टिट्यूशन है या लिखित संविधान उसी का ही सर्वोच्चता हमको देखने को मिलती है, सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। कल हमने देखा था रिजिडिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान की कठोरता। अगर आपको संविधान में संशोधन करना है या if you have to amend the constitution of India, आपको आर्टिकल 368 या अनुच्छेद 338 का पालन करना होता है, जिसमें दो तरीके के संविधान संशोधन के नियम दिए गए हैं। There are two procedure to amend the Constitution of India according to Article 368 of the Indian Constitution described in Part 20 of Indian Constitution. अब जो नेक्स्ट फीचर है वो है independent judiciary. Independent judiciary in the sense, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो हमारी जो न्यायपालिका है उसको स्वायत्तता प्राप्त है, उसको इंडिपेंडेंस प्राप्त है कि उसमें जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव है उसका कोई भी इंटरफेरेंस नहीं रहेगा। स्पेशली जो हमारी कार्यपालिका है उसका कोई हस्तक्षेप जो है जुडिशरी में या न्यायपालिका में नहीं रहेगा। अगेन एक चीज़ आती है बाइकैमरलिज्म। बाइकैमरलिज्म मतलब होता है कि जो हमारा पार्लियामेंट है या हमारा जो राज्यों का विधानमंडल है, हमारा जो पार्लियामेंट या संसद या राज्यों का विधानमंडल या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, ये जो दोनों हैं ये दोनों दो सदनों में बटे होते हैं। दो सदनों में बांटने का एक कारण ये है कि अगर हम संसद को देखें तो लोकसभा राज्यसभा में बटा है और लोकसभा जो है उसको हम हाउस ऑफ द पीपल कहते हैं। House of the people, house of the people इसलिए कहते हैं या लोगों का सदन इसलिए कहते हैं क्योंकि वहाँ पर लोग डायरेक्टली इलेक्ट होके जाते हैं, डायरेक्टली जो है उनका चुनाव वहाँ पर होता है और वहीं जो लोग हैं वो हमारे स्टेट को या हमारे राज्य को रिप्रेजेंट करते हैं। और वैसे ही दूसरा होता है राज्यसभा। तो बाइकैमरलिज्म बता रहा है कि हमारे जो स्टेट है और सेंटर है दोनों में द्विसदनीय व्यवस्था है।
अभी तक हमने देखा कि जो हमारा संविधान है वो संघीय व्यवस्था को प्रमोट करता है, लेकिन संघीय व्यवस्था होने के साथ साथ हमारा जो सेंटर है या हमारा जो केंद्र है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये इस तरीके से हमको पता चलता है कि हमारा जो जो पूरा इंडिया है उसके लिए सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन है, एक ही संविधान है। एक संविधान होने के साथ साथ हमारा जो नागरिकता है वो भी एकल नागरिकता है, सिटीजनशिप भी सिंगल सिटीजनशिप है। कॉन्स्टिट्यूशन की फ्लेक्सिबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी मैंने कल आपको बताया था कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिसमें स्टेट का रेटिफिकेशन या राज्यों से सहमति के जो है आवश्यकता नहीं होती है। वैसे indicated integrated judiciary integrated judiciary मतलब जो हमारे जो भारत है उसमें न्यायपालिका की व्यवस्था इस तरीके से है कि सेंटर में होगा आपका सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय और जो स्टेट होंगे वहाँ पर होंगे हाई कोर्ट, उच्च न्याय, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय और वैसे ही उसके नीचे होंगे सबऑर्डिनेट कोर्ट। इसी तरीके से हम इंटीग्रेटेड जुडिशरी देखते हैं। उसके साथ में जो गवर्नर है वो अपॉइंट किसके द्वारा होता है, जो हमारा राज्यपाल है उनका अपॉइंटमेंट भी किसके द्वारा होता है, तो केंद्र के द्वारा या सेंटर के द्वारा। ऑल इंडिया सर्विसेज से जितने भी लोग, sorry for the interruption guys, it's six A M in the morning. अब अब देखते हैं all India services. All India services जैसे कि यूपीएससी से जितने भी एडमिनिस्ट्रेटर चुन के चुन करके आती हैं उन्हीं को ही हमारा जो केंद्र है अलग अलग राज्यों में भेजता है एज एन एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासक के रूप में। इसलिए ये भी हमारा जो केंद्र है उसको स्ट्रांग बनाने के स्ट्रांग बनाने के काम में आता है। वैसे ही इमरजेंसी प्रोविज़न, इमरजेंसी प्रोविजंस आपातकाल के समय में, आपातकाल के समय में क्या होगा, हमारा जो पूरी जो शक, भारत की जितने भी शक्तियाँ हैं वो किसके पास चले जाएगी, तो वो चले जाएगी सेंटर के पास या केंद्र के पास। इसी तरीके से हमने देखा कि भारत का जो स्ट्रक्चर है, भारत के जो संविधान का स्ट्रक्चर है वो संघीय व्यवस्था या federal system को प्रमोट करता है, लेकिन इसमें जो है यूनियन के फीचर्स भी है। तो हम कह सकते हैं कि ये संघ भी है और संघीय व्यवस्था को भी प्रमोट करता है। Thank you.